नबश्कार, शिक्षक पर्वके इस महत्वपून कारकम में हमारे साथ जूड रहे केमिलेट में मेरे सहयोगी स्री धर्मेंदर प्रदान जी, श्रिमती अनपुना देवी जी, डॉक्टर सुभाज सरकार जी, डॉक्टर राजकुमार रंजन सीं जी, देश के अलग-अलग राज्यों के मानेनिय शिक्षा मंत्रिगान, राश्ट्रिय शिक्षा निति के प्राणूप को तयार करने वाली समिति के अध्यक्ष, डॉक्टर कस्तुरी रंगन जी, उनकी टीम के सभी मानिय सम्मानि सर्दस्यगान, पूरे देश से हमारे साथ मोजूत सभी विद्वान, प्राचार्यगान, सिक्षगान और प्यारे विद्यार्थियों, मैं सबसे पहले राश्ट्रिय पुरसकार प्राप्त करने वाले हमारे सिक्षकों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आप सभी ने कठीन समय में देश में सिक्षा के लिए विद्यार्थियों के बविश्य के लिए जो एक निष्ट प्रयास किया है, योगदान दिया है, वो अतुल्निय है, सरानिय है, इस कार्कम में हमारे जो विद्यार्थी उपस्तित है, मैं उनके भी चहरे स्क्रीन पर देख रहा हूँ, देड़ दो सालों में पहली बार ये अलग सी चमक आपके चहरों पर दिख रही है, ये चमक संभवत है, स्कूल्स खुलने की लगती है, लंबे समय बाद स्कूल जाना, दोस्तों से मिलना, प्लास में पढ़ाई करना, इसका आनन्द ही कुछ और होता है, लेकिन उत्सा के साथ साथ कोरोना नियमों का पालन भी, हम सब को आपको भी पूरी कडाई से करना है, साथियों, आज सिक्षक परव के अवसर पर, अनेक नई योजनाओं का प्रारम हुआ है, और अभी हमने एक छोटी सी फिल्म के द्वारा, इन सभी योजनाओं के विशे में जानकारी प्राप्त की, यह इनिस्टेटिव इसलिए भी अहम है, क्योंकि देश अभी आज़ादी का अमृत महुत्सों मना रहा है, आज़ादी के सो वर्ष होने पर भारत कैसा होगा, इसके लिए आज भारत नए संकल्प ले रहा है, आज जो योजनाओं शुरू ही हैं, वो बविश्च के भारत को आकार देने में एहम भूमिका निभाएगी, आज विद्यान जली 2.0, निष्ठा 3.0, टॉकिंग बूक्स और ULD बेस ISL डिक्ष्णेरी जैसे नए प्रोग्रेम्स और व्यवस्ताएं लाँच की गई है, स्कूल क्वालिटी एसेस्मेंट एन एश्वरंस फेववर्क यानि SQAAF जैसी आधिनिक शुरुवात भी हुई है, मुझे पूरा भरोसा है कि ये न केवल हमारे एजुकेर्शन सिस्टिम को ग्लोबली कॉम्पिटेट्व बनाएगी, बल्कि हमारी युवाओं को भी फ्यूचर रेडी बनाने में बहुत मदद करेगी, साथियों, इस कोरोना काल में आप सभी दिखा चुके हैं कि हमारी सिक्षा व्यवस्था का सामर्थ कितना ज्यादा है, चुनोतियां अनेक थी, लेकिन आप सभी ने उन चुनोतियों को तेजी से समाधान भी किया, ओनलाइन प्लासिज, ग्रूप वीडियो कॉल, ओनलाइन प्रोजेक्ट्स, ओनलाइन एक्जाम, पहले एश्य सब्द भी बहुत लोगों ने सुने ही नहीं से, लेकिन हमारे टीचर्स ने, पैरेंट्स ने, हमारी युवाओं ने, इने सहस्ता से दैनीक जीवन का हिस्सा बना दिया, साथियों, अब समय हैं, कि हम अपनी इन ख्षमताओं को आगे बढ़ाएं, हमने इस मुश्किल समय में जो कुछ सीखा है, उसे एक नई दिशा दे, सवभाग्य से, आज एक और देश के पास बड़लाव का बातावरन है, तो साथ ही नई राष्ट्रिय सुख्षा निती जैसी आधुनिक और फिचरिस्टिक पॉलिसी भी है, इसलिए पिछले कुछ समय से देश लगातार एजुकेशन सेक्टर में एक के बाद एक नए निन्ने ले रहा है, एक ट्रांस्फर्मेशन होते देख रहा है, और इसके पीछे जो सबसे बड़ी शक्ती है, उस और मैं आप सभी विद्वानों का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ, यह अभ्यान केवल पॉलिसी बेज नहीं है, बल्कि पार्टी सिपेशन बेज हैं। NEP के फर्मिलेशन से लेकर, इंप्लिमेंटेशन तक, हर स्तर पर, एकेडेमिशन्स का, एक्सपर्ट्स का, टीचर्स का, सबका योगदान रहा है। आप सभी इसके लिए प्रसुंसा के प्रात्र है, अब हमें इस भागीदारी को एक नए स्तर तक लेकर जाना है, हमें इसमें समाच को भी जोड़ना है। साथियों, हमारे यहां कहा गया है, वये कृते वर्दते एव, नित्यम विद्या धनम, सर्वधन प्रधानम, अर्थात, विद्या सभी संपदाव में, सभी संपतियों में सबसे बड़ी संपति हैं। क्योंकि विद्या ही ऐसा धन है, जो दूसरों को देने से, दान करने से बड़ती हैं। विद्या का दान, शिक्षा देने वाले के जीवन में भी बहुत बड़ा परिवर्तन लाता है। इस कारकम में जुड़े, आप सभी सिक्षकों ने भी रुदय से ये महसूस किया होगा। किसी को कुछ नया सिखा देने का जो सुख और संतोस होता है, वो अलग ही होता है। विद्यान जली 2.0 इसी पुरातन प्रवपरा को अब एक नए कलेवर में मजबूत करेगी। देश ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के साथ, सबका प्रयास का जो संकल्प लिया है। विद्यान जली 2.0 उसके लिए एक बहुत ही जीवन प्लेटफॉर्म की तरह है, वाइबरन प्लेटफॉर्म की तरह है। इसमें हमारे समाज को, हमारे प्रयवेट सेक्टर को आगे आना है और सरकारी स्कूलों में सुक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने में अपना योगदान देना है। साथियों, अनादे काल से भारत में समाज की सामोहिक शक्ती पर भरोसा किया गया है। ये अरसे तक हमारी सामाजिक परंपरा का हिस्सा रहा है। जब समाज मिलकर कुछ करता है, तो इच्छीत परणाम अवश्य मिलते हैं। और आपने ये देखा होगा, और देखा है कि बिते कुछ वर्षों में जन भागीदारी अब फीर भारत का डेशनल करेक्टर बनता जा रहा है। पिछले 6-7 वर्षों में जन भागीदारी की ताकत से भारत में ऐसे ऐसे कार्य हुए हैं जिनकी कोई कलपड़ा भी नहीं कर सकता था। चाहे स्वच्चता अंदोलन हो, गीवीट अपकी स्पिरीट से हर गरीब के घर में गेस का कनेक्शन पहुचाना हो, गरीबों को डिजिटल लेंदिन सिखाना हो, हर छेत्र में भारत की प्रगती ने जन भागीदार से उर्जा पाई है। देश के भविष को घरने में अपनी सक्रिय भूमी का निभाएं, दो कदम आगे आएं। आप एक एंजीनियर हो सकते हैं, एक डॉक्टर हो सकते हैं, एक रिसर्च साइन्टिस हो सकते हैं, आप कहीं I.S. आफिसर बन करके कहीं कलेक्टर के रूप में कहीं काम करते हो। फिर भी आप किसी स्कूल में जाकर बच्चों को कितना कुछ सिखा सकते हैं, आपके जरिये उन बच्चों को जो सीखने को मिलेगा, उससे उनके सपनों को नई दिशा मिल सकती हैं। आप और हम ऐसे कितने ही लोगों के बारे में जानते हैं, जो ऐसा कर भी रहे हैं। कोई बैंक का रिटायर मैनेजर है, लेकिन उत्राखंड में दूर दराज पहड़ी ख्षेत्रों के स्कूलों में बच्चों को पढ़ा रहा है। निवरुक्ति के बाद कोई मेडिकल फिल्ड से जुड़ा है, लेकिन गरीब बच्चों को ओनलाइन क्लासिस दे रहा है। उनके लिए संसाधन उपलब्द करवा रहा है। यानि आप चाहे समाज में किसी भी भूमिका में हो, सफलता की किसी भी सीड़ी पर हो। युवाओं के भविश्य निर्माण में आपकी भूमिका भी है और भागीदारी भी है। अभी हाली में संपन्द हुए टोक्यो अलिम्पिक और परा अलिम्पिक में हमारे खिलाडियों ने शांदार प्रसेशन किया है। हमारे युवा इनसे कितना प्रेरित हुए है। मैंने अपने खिलाडियों से अनुरोत किया है कि आजादि के अमरित महुतसव के उसर पर हर खिलाडी कम से कम पचचतर स्कुलों में जाए। मुझे खुशी है कि इन खिलाडियों ने मेरी बात को स्विकार किया है। और मैं सभी मानिय शिख्षक गन से कहूँगा, आचारिय गन से कहूँगा कि आप अपने इलाके में इन खिलाडियों से संपर कीजिए, उनको अपनी स्कुल में बुलाईए, बच्चों के साथ उनका समवात करवाईए। तिकि इससे हमारे स्टूडन्स को कितनी प्रेणा मिलेगी, कितने प्रतिभावान स्टूडन्स को खेलों में आगे जाने का होस्ना मिलेगा। साथियों, आज एक और महत्वपून शुरुआत, स्कूल क्वालिटी एसस्मेंट एन एश्यरंस फ्रेमबर्ग यानि SQAAF के माध्यम से भी हो रही है। अभी तक देश में हमारे स्कूलों के लिए, एजुकेशन के लिए, कोई एक कॉमन साइन्टिफिक फ्रेमबर्ग ही नही था। कॉमन फ्रेमबर्ग के बिना, सिक्षा के सभू पहलूओं जैसे की करिकुलम, पेड़ागोजी, एसस्मेंट, इन्फासक्चर, इंक्लूजिव प्रेक्टिसीज और गवर्नांस प्रोसेसिज, इन सभी के लिए, स्टेंडर्ड बनाना मुश्किल होता था। इससे देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग स्कूलों में, स्टूडेंस को सिक्षा में और समानता का सिकार होना पड़ता है। लेकिन SQAF अब इस घाई को पाटने का काम करेगा। इसकी सबसे बड़ी खुबी है कि इस फ्रेमपर्क में अपनी जरुरत के हिसाब से बढलाव करने की फ्लेक्सिबिलिटी भी राज्य के पास होगी। स्कूल्स भी इसके आधार पर अपना मुल्यांकन खुद ही कर सकेगे। इसके आधार पर स्कूलों को एक ट्रांसफर्मेशनल चेंज के लिए प्रोत्साहिद भी किया जा सकेगा। साथियों, शिक्षा में असमान ता को खत्म करके उसे आधुनिक बनाने में नेशनल, डिजिटल, एजुकेशनल, आर्किटेक्ट्चर यानि एन डियर की भी बड़ी भूमिका होने वाली है। जैसे UPI इंटरफेस नहीं, बैंकिंग सेक्टर को रिवर्शनाइज कर दिया है। वैसे ही एन डियर सभी अकडेमिक एक्टिविटीज के बीश एक सूपर कनेक का काम करेगा। एक स्कूल से दूसरे स्कूल में जाना हो या हायर एजुकेशन में एडमिशन, मल्टिपल एंट्री एक्जिट की ववस्ता हो या एकडेमिक, क्रेडिट, बैंक और छात्रों की स्किल्स का रेकॉर्ड, सब कुछ एन डियर के जरिये आशानी से उपलग्द होगा। ये सभी ट्रांस्फर्मेशन्स हमारे न्यू एज एजुकेशन का चहरा भी बनेंगे और क्वालिटी एजुकेशन में बेद को आपको भी खत्म करेंगे। थात्यों आप सभी इस बात से परिचित है कि किसी भी देश की प्रगति के लिए एजुकेशन नक्लिवर इंक्लुजिव होनी चाहिए बलकि इक्वीटेबल भी होनी चाहिए। इसलिए आदेश, टॉकिंग बुक्स और अडियो बुक्स जैसी तक्निक को शिक्षा का हिस्सा बना रहा है। Universal Design of Learning यानि UDL पर आधारित दस हजार सब्दों की Indian Sign Language Dictionary को भी विक्सित किया गया है। असम के बिहु से लेकर भारत नाट्यम तक सांकेतिक भाशा हमारे हां सदियों से कला और संस्क्रित का हिस्सा रही है। अब देश पहली बार Sign Language को एक सब्जक के रुपे पांठ्र क्रम का हिस्सा बना रहा है ताकि जिन मासुम बच्चों को इसकी विशेश जरूरत है वो किसी से पीछे नह रह जाए। ये तक्णीक, दिव्यांग, युवाओं के लिए भी एक नई दुनिया का दिर्बान करेगी। इसी तरह निपुण भारत अभ्यान में तीन वर्ष से आठ साल तक के बच्चों के लिए foundational literacy and numeracy mission launch किया गया है। तीन साल के उम्र से ही सभी बच्चे अनिवार्य तह preschool शिक्षा प्राप्त करें। इस दिशा में जरूरी कदम उठाए जाएंगे। इन सभी प्रयासों को हमें काफी आगे तक लेकर जाना है। और इसमें आप सभी की विशेश करके हमारे शिक्षक मित्रों की भूमी का बहुत बड़ी महत्वपून है। साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है द्रश्टान्तों नईव द्रश्टह त्रिभूवन जठरे सद्गुरोहो ज्यान दातों। हर्थात पूरे ब्रह्मान में गुरू की कोई उपमा नहीं होती, कोई बराबरी नहीं होती, जो काम गुरू कर सकता है वो कोई नहीं कर सकता। इसलिए आज देश अपने युवाओं के लिए सिक्षा से जुड़े जो भी प्रयास कर रहा है, उसकी बागडोर हमारे इन सिक्षक भाई बहनों के हाई हातों में हैं। लेकिन तेजी से बदलते इस दौर में हमारे सिक्षकों को भी नई व्यवस्ताओं और तकनिकों के बारे में तेजी से सिखना होता है। निष्ठा ट्रेनिंग प्रोग्रेम से इस ट्रेनिंग प्रोग्रेम के लिए का एक अच्छा सा निष्ठा आपके सामने अभी प्रसूत किया गया। इस निष्ठा ट्रेनिंग प्रोग्रेम के जरिये देश अपने टीचर्स को इनी बदलाओं के लिए तैयार कर रहा है। निष्ठा 3.0 अब इस दिशा में एक और अगला कदम है और मैं इसे बहुत महत्वपुर कदम मानता हूं। हमारे टीचर्स जब कॉंपिटेंशी बेज टीचिंग, आर्ट इंटिग्रेशन, हाई ओर्डर थिंकिंग और क्रियेटीव एंड क्रिटिकल थिंकिंग जैसे नए तौर तरीकों से परिचित होंगे तो वह भविश्य के लिए युवाओं को और सहस्ता से गड़ पाएंगे। साथियों, भारत के सिक्षकों में किसी भी ग्लोबल स्टेंडर पर खरा उतरने की ख्षमता तो है ही, साथ ही उनके पास अपनी विशेश पूंजी भी है, उनकी विशेश पूंजी ये विशेश ताकत है उनके भीतर के भारतिय समस्कार और मैं आपको मेरे दो अनुभो बत साना चाहता हूँ, मैं प्रधान मंत्री बन करके जब पहली बार भुटान गया हूँ, तो वहां का राजपरिवार हो, वहां के सासे की विवस्ता के लोग हो, बड़े गर्व से कहते थे, कि पहले हमारे हां करीब करीब सभी टीचर्स भारत से आते थे, और यहां के दूर जाकर के पढ़ाते थे, और जब इस सिख्षकों की बात करते थे, भुटान का राजपरिवार हो यहां वहां के शासक, बड़ा घर्व अनुह करते, उनके आखों में चमक नह जराते थे, वैसे ही जब मैं साओधे रिविया गया, और सायर साओधे रिविया के के जब बात क सिख्षक के प्रती कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी पहुंचे उसके मन में क्या भाव उड़ता है, साथियों हमारे सिख्षक अपने काम को केवल एक पेशा नहीं मानते, उनके लिए पढ़ाना एक मानविय सम्वेदना है, एक पवित्र, पवित्र और नईतिक कर्तव्या है, इसलिए हमारे यहां सिख्षक और बच्चों के बीच प्रोफेशनल रिस्ता नहीं होता, बलकि एक पारिवारिक रिस्ता होता है, और यह रिस्ता, यह सम्मन पूरे जीवन का होता है, इसलिए भारत के सिख्षक दुनिया में जहां भी कहीं जाते हैं, अपनी एक अलग चाप छूड़ते हैं, इस वज़र से आज भारत के युवाओं के लिए दुनिया में अपार संभावनाएं भी हैं, हमें आधुनिक एजुकेशन इको सिस्टिम के हिसाब से खुद तयार करना हैं, और इन संभावनाओं को आउसरों में बदलना भी हैं, इसके लिए हमें लगातार इनोविशन करते रहना होगा, हमें टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को लगातार, री डिफाइन और री डिजाइन करते रहना होगा, जो स्पिरिट आपने अभी तक दिखाई हैं, उसे हमें अब और उंचाई देनी होगी, और होसला देना होगा, मुझे बताया गया है कि सिख्षक परवके इस अवसर पर आप आज से 17 सितंबर तक, 17 सितंबर हमारे देश में विश्व कर्मा जैनती गुरुप में बनाये जाता है, यह विश्व कर्मा अपने आप में निर्माता है, स्रुजनहार है, तो साथ तारीख से 17 तारीख तक, अलग अलग विश्वों पर वक्षोप, सेमिनार आयोजित कर रहे हैं, यह अपने आप में एक सरानिय प्रयास हैं, देश भर के इतने टीचर्स, एक्सपर्ट्स और पॉलिसी मेकर्स, जब एक साथ मन्थन करेगे, तो इस से और आजादी के अमरित महोचों में इस अमरित की एहमियत और ज्यादा है, आपके इन सामुहिक मन्तन से राष्ट्रिय शिक्षा नीति को सफलता पुर्वग लागू करने वे भी काफी मदद मिलेगी, मैं चाहूंगा कि इसी तरह आप लोग अपने शहरों में, गाउं में भी स्थानिय स्थर पर प्रयास करें, मुझे विश्वात है कि इस दिशा में सबके प्रयास, सबके प्रयास से देश के संकल्पों को नई गति मिलेगी, अमरित महुत्सों में देश ने जो लक्ष ताय किये हैं, उन्हें हम सब मिलकर हासिल करेंगे, इनी शुबकामनाओं के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत-बहुत शुबकामनाएं.